अपने पीछे नही कहानिया छोड़ जाती है जिन्दा बचे लोगों दुआरा सरकोशियों में सुनाये जाने वाली ये कहानिया हर बार नए राज खोलती हुई अधिक अधिक रोमान्चक होती जाती है आधूने किरत को आकार देने वाली लड़ाई अधिक एसी कहानियों से भरी बड़ी है बर्देसी बेगर मिन ने अपने फाइदे के लिए पुराने आदविश्वाओं का सहरा लिया और भयानक राखशसा के जैसे अपने विशिष दियूता तैयार किये उन्होंने पुराने जमाने के हतियारों से लड़ाई लड़े हाथियों पर सवार उकर लड़ने गए और अपनी ओर से लड़ाई करने के लिए आनिया जन्मली जानवरों को बलाया प्रचिन विद्यों में कुछ फेर बदलकर औशादियां तयार किये जिसे उन्हें प्रत्यक्ष रूप से अतिमानविये शक्तियां प्राप्थूल और मानव मस्तिश का उप्योग किया ताके वो अद्रिश्य हो सकी यंकि अधिकार शत्रू उनके खाटक प्राहरल को कभी देख नहीं सके लेकिन हर क्रिया की प्रत्रिक्या होती है निर्मित सुनेहरे बात में इस प्रत्र की ताकत का उप्योग किया गया ऐसा लगता था कि उन वानों के बईये धर्थी को काटते हुए आ रहे हैं ऐसी बंदू के जो आग और दूआ उगलती थी और उनके हाथियार आसमान से मौत परसाते थे ये टांखां की इननाईयों के इतिहास को याद करता है जिनके खुन से यहां की जटाने और पैद बहुत भी रगे हुए है मैं ये नहीं बता सकता कि ये कहान ये कितनी सची है या जूटी लेकिन जब आप खुद से देखेंगे तो जरूर मान जाएंगे जरूर मान जाएंगे